यहाँ पे जितनी भी उपस्ती था मैं सब को हुदर से प्रणाम करती हूँ और आप लोगों को फिदर शेनमन करती हूँ और चार पंक्तियों के माधव से मैं अपना परचा देती हूँ कहां शेयाई हूँ, कहां आई हूँ और क्या करने आई हूँ तो शेयागा आई हुम इलजपल में मैं प्रयाग राज से लेकर के रस फुहार मैं प्रयाग राज से आई सभी के बीच में है चांद नी चंदा करती प्रणाम शब को है प्रयाग राज से और चार पंक्तियों के माध्धम से मैं शबका श्वागत करती हूँ आप लोगों ने हम शबका श्वागत किया तो हमारा भी फर्ज बनता है हम सबका श्वागत किया तो सुनिएगा आप आई है यकीनन बहाराई है आप लोग इस महफिल की शान है तो सुनिएगा आप आई है यकीनन बहाराई है हलकी हलकी सहरस की फुहाराई है आज महफिल में सुनी जाएंगी दिल से गजले आप आई तो यकीनन कराराई है आप आई तो यकीनन कराराई है और आज यहाँ जो भी शंगम हुआ है मैं उसकी वज़े से यहाँ पर उपस्थित हुई है और चार पंक्तियां देना चाहते हूँ दीदी के लिए और आनन सर के लिए और आनन जी के लिए तो सुनिएगा सभी के बीच आई हूँ लिए स्रिंगार की कविता सखी साहित में अपना लिए रुषधार की कविता यहाँ आनन दनन नियो यहाँ आनन दनन नियो सखी से दीपिका जी है दिखाने दिल से अपना पन लिए दिलदार सी कविता और चार पंक्तिया आप लोगों को देना चाहूँगी तो शुरिएगा कि मैं कविता में हूँ या कविता मुझ में है मैं चार पंक्तियों के माध्यम से बताती हूँ सुनेगा मेरी सासों में कविता है मेरी आखों में है कविता हिदय के भाव कविता मैं मेरा यस्तित्व है कविता कि मेरे हल कदम पर है यहां कविता वहां कविता कभी कविता में चंदा है कभी चंदा में है कविता कभी कविता में चंदा है कभी चंदा में है कविता और चार पंक्तियों मैं देना चाहती हूँ आप लोगों को और बताने की कोशिश करती हूँ कि जब धर्ती बादल को सारी बादल धर्ती को पानी देना बंद करता है तो धरती क्या कहती है मैं चार पंक्तियों के माध्यम से बताती हूं सुनेगा अगर मुझे को समझते हो इनायत एक कर दो तुम धरा बेचेन हैं देखो बरश दो में घुबन कर तुम अगर मुझे को समझते हो इनायत एक कर दो तुम धरा बेचेन हैं देखो बरश दो में घुबन कर तुम है लहराता नया जीवन वो जीवन दान कर दो तुम है लहराता नया जीवन वो जीवन दान कर दो तुम और यहाँ पे मातर सक्ती भी बैठी है हमारी बहने भी हैं तो मैं चार पंक्तिया उनको देना चाहती हूँ मैं तुझ में ही फड़कता है मुहाबत में वफासब है तुझे कैसे बताओ मैं मैं तुझ में ही धड़कती हूँ तो मुझ में ही धड़कती है और चार पंक्तिया आप सब को देती हूँ सुनेगा मेरी आँखों में पढ़लो तुम मुझे तुमसे मुहाबत है हिदय की बात कैसे अब कहू तुमसे मुहाबत है और चार पंक्तिया देती हूँ सुनेगा और यह बताने की कोशिश करती हूँ कि जब भगवान और भक्त में अंतर नहीं होता है तो क्या होता है मैं इन पंक्तियों के माधम से बताती हूँ सुनेगा स्वारी पंक्तिया मेरे दिमार्ग से निकल गई है तो मैं दूसरी पंग्डिया आपको सुनाती हूँ, आपको समर्फित करती हूँ, शुनिएगा, और यहाँ बताने की कोशिश करती हूँ, कि कविता क्या है, अभी शर्ण ने कहा कि कविता कैश्य लिखी जाती है, तो मैं यहाँ बताने की कोशिश करती हूँ, कि कविता क्या ह और उसके माध्यम से समझाते हूं तो सुनेगा जो रूठे को मना दे बस उसी का नाम कविता है खतम कर दूरियां दे जो उसी का नाम कविता है समुचे देस को माला कितागे सी पुरो दे जो सज सवरी अलंकारों से भूशित भाव कविता है सज चावरी अलंकारों से भूशित भाव कविता है चार पंगतियां मैं बताने की कोशिश करती हूं कि मुझे को लोग किस किस नाम से पुकारते हैं और क्या भूलाते हैं तो सुनिएगा पपी है सी ली तरपन युवाओं ने कहा चंदा बताया प्रेम से कवियो नेश्वाती बून्द है चंदा किसी ने फूल की खुशबू, किसी ने कहे दिया मदिरा किसी ने कहे दिया धड़कन, किसी ने चांद ने चंदा किसी ने कहे दिया धड़कन, किसी ने चांद ने चंदा तुम्हारे दिल की बाता को चुरा कर गीत गाते हो तुम्हें अपना समझती हो, तुम्हारे पास आते हो तुम्हारे दिल के बातों को चुरा कर गीत गाते हो तुम्हें अपना समझते हो तुम्हारे पास आते हो कोई दिवान कहता तू कोई मीरा बुलता है करू मैं क्या कहूं मैं क्या समझ कुछ भी न पाते हो करूं मैं क्या कहूं मैं क्या शमझ कुछ भी न पाती हो